रोशनी के उस पार, ओमप्रकाश वाल्मीकि। प्रश्न, रोशनी के उस पार कविता में व्यक्त कवि के विचार स्पष्ट कीजिए। प्रश्न, रोशनी के उस पार कविता में चित्रित दलित समाज की उपेक्षा का चित्रण प्रस्तुत कीजिए। उत्तर में निहित कविता का भावार्थ एवं सारांश।
रोशनी के उस पार ओमप्रकाश वाल्मीकि। प्रश्न रोशनी के उस पार कविता में व्यक्त कवि के विचार स्पष्ट कीजिए। रोशनी के उस पार कविता में चित्रित दलित समाज की उपेक्षा का चित्रण प्रस्तुत कीजिए। हिंदी दलित साहित्य में ओमप्रकाश वाल्मीकि का नाम सर्वोपरि है। आपने हिंदी साहित्य को अपने विचारों के माध्यम से तथा अपनी रचनाओं के माध्यम से समृद्ध किया है। जूठन आपकी प्रसिद्ध आत्मकथा है जो हिंदी की आत्मकथाओं में विशेष चर्चित रही है। सलाम घुसपैठिए आपके कहानी संग्रह हैं तथा सदियों का संताप, बस बहुत हो चुका आदि आपके काव्य संग्रह प्रसिद्ध हैं। रोशनी के उस पार आपकी चर्चित कविता है जिसमें विद्रोही तेवर के साथ दलित समाज की उपेक्षा का वर्णन किया गया है। भारतीय समाज जातियों के आधार पर विभाजित है। सैकड़ों वर्षों से यहाँ जाति व्यवस्था रही है और आज भी किसी न किसी रूप में उसका अस्तित्व है। जाति व्यवस्था में विषमता है, शोषण है। आर्थिक, सामाजिक विषमता और शोषण। इस जाति व्यवस्था में सवर्ण समाज को विशेष अधिकार मिले हैं। इस अधिकार के कारण उनके पास सत्ता, संपत्ति और अधिकार है। दूसरी ओर इसी व्यवस्था में दलितों समाज आज भी आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक विषमता का शिकार बना है। भारतीय संविधान ने देश के सभी नागरिकों के साथ दलितों और स्त्रियों को भी समान अधिकार दिए हैं। इन अधिकारों के बावजूद आज़ादी के सत्तर वर्षों बाद भी हमारे समाज की मानसिकता नहीं बदली है। इसी कारण आज भी दलित समाज की ओर मानवता की दृष्टि से नहीं देखा जाता है और स्त्रियों को भी समानता शोषण का सामना करना पड़ता है। कहने के लिए हम सब भारतीय हैं, कहने के लिए हम सब समान हैं, परंतु वास्तविकता कुछ अलग है। गाँव हो या शहर, आज भी समाज में दलित अलग हैं, उपेक्षित हैं। आज भी उन पर अत्याचार होते हैं। हाँ, अब अत्याचारों का स्वरूप अलग है। कवि ओमप्रकाश वाल्मीकि जी रोशनी के उस पार कविता के माध्यम से उसी अत्याचार की ओर पाठकों का ध्यान खींचते हैं।
डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी के विचार और कार्य दलित समाज के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। डॉक्टर आम्बेडकर ने दलित समाज को कहा था कि शहर की ओर चलो, क्योंकि शिक्षा के अभाव में गांवों में दलित समाज पर अत्याचार बहुत अधिक हो रहे थे। अतः दलित समाज शहरों में बड़ी संख्या में स्थलांतरित हो गया। यहाँ आकर भी दलितों के साथ उपेक्षा का भाव रहा, पर अलग तरह से। शहरों में जहाँ दलित बसते हैं वहाँ का जीवन किसी नरक से कम नहीं है। दलितों की बस्तियों में हमेशा अंधेरा रहता है। नगर निगम बिजली के खंभे तो खड़े करता है, परंतु उस पर बिजली नहीं होती। रोशनी सारे शहर में है। शहर के उस पार बसी दलित बस्ती में केवल अंधेरा है। दलित बस्ती में अज्ञान है, दुख है। इसके लिए जिम्मेवार कौन है? कवि कहते हैं कि जिनके पास सत्ता है, अधिकार है, वे लोग ही इस उपेक्षा को जिम्मेवार हैं। वे नहीं चाहते हैं कि दलितों की बस्ती में प्रकाश फैले। वे नहीं चाहते कि वहाँ का अंधेरा दूर हो। प्रकाश यहाँ ज्ञान का प्रतीक है। हम ज्ञान को कैद करके रखना चाहते हैं। हम दलितों को अज्ञान में रखना चाहते हैं। हम भूल जाते हैं कि दलित भी इसी समाज का हिस्सा हैं, इसी देश के नागरिक हैं। कवि कहते हैं कि प्रकाश केवल शहर में है। शहर में चौड़ी सड़कें हैं, पीने का स्वच्छ पानी है, अच्छा जीवन जीने के लिए सारी सुविधाएँ हैं। रोशनी के उस पार दलित बस्ती है। यूँ कहिए, जहाँ रोशनी खत्म होती है, वहाँ से दलित बस्ती शुरू होती है। शहर की सुविधाएँ दलितों की बस्ती तक नहीं पहुँचती पाती। यहाँ बिजली के खंभे हैं, बिजली नहीं है। यहाँ नल है, पर उसमें से कभी पानी नहीं आता। तंग गलियाँ हैं, गंदे नाले हैं, छोटे छोटे घर परस्पर सटे हैं। यहाँ न खुली जगह है न खुली हवा। ऐसी स्थिति में इन लोगों के सपने इसी बस्ती में दफन हो जाते हैं। कवि कहते हैं कि नंग धड़ंग भूखे घूमते बच्चों के सपने कभी पूर्ण नहीं होंगे। क्यों यहाँ के लोग इंसान न रहकर केवल राशन कार्ड का एक यूनिट रह गए हैं। इन्हें मत देने का अधिकार भी है, परंतु यह अधिकार इनके लिए एक अभिशाप बन गया है। केवल मतों के लिए इनका विचार किया जाता है। कई बार दलितों के मतों से नेता को कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए दलित बस्ती में सुविधाएँ भी नहीं पहुँच पाती। कवि का सवाल है कि देश के आम नागरिक के रूप में इनके बारे में क्यों नहीं सोचा जाता, इंसान की दृष्टि से क्यों नहीं देखा जाता। दलित बस्ती उपेक्षा का शिकार है। सत्ता पर बैठे लोग सोच समझकर दलित समाज के साथ ऐसा व्यवहार करते हैं।
हज़ारों वर्षों की मानसिकता में आज भी सवर्ण समाज जी रहा है। वो नहीं चाहता कि दलित समाज का हिस्सा बने, शहर का हिस्सा बने, देश का भविष्य कहलाए। अखबारों में सरकारी योजनाओं की जानकारी आती है परंतु दलित बस्ती तक योजनाएँ नहीं पहुँच पाती। अखबारों में पढ़ने को मिलता है कि दलितों के लिए विश्व बैंक की राशि आई है, पर वह केवल अखबारों तक ही सीमित रहती है। वह राशि कहाँ चली जाती है, किसी को कुछ नहीं पता। कवि कहना चाहते हैं कि एक षड्यंत्र के तहत दलित समाज के साथ उपेक्षा का व्यवहार होता आया है। सत्ता और अधिकार प्राप्त लोग दलितों को अंधेरे में ही रखना चाहते हैं। वहाँ रोशनी पहुँच जाएगी तो वे लोग अपने हक के लिए लड़ेंगे। दलितों के प्रति केवल हमदर्दी का नाटक किया जाता है। सही अर्थ में अंधेरा दूर करना है तो हमें अंधेरे की ओर चलते जाना होगा, हाथ में मशाल लेकर। मशाल यहाँ अधिकारों का प्रतीक है, शिक्षा का प्रतीक है। वहाँ का अंधेरा दूर तभी होगा जब वहाँ बिजली जलेगी। अर्थात दलित बस्ती में जाकर, उनको अपना मानकर, देश के नागरिक समझकर उनके साथ व्यवहार होगा तो कुछ बदलेगा, अन्यथा नहीं। कवि कहते हैं, रोशनी के उस पार, जहाँ सूरज डूबता है हर रोज लेकिन कभी उगता नहीं। भूले भटके भी, जहाँ रात की स्याही दबोच लेती है कालिक बनकर, परस्पर सटे और अंधेरे में डूबे मकानों को। इस प्रकार प्रस्तुत कविता के माध्यम से ओमप्रकाश वाल्मीकि जी ने दलितों की उपेक्षा का चित्रण बड़ी संवेदना के साथ किया है। उन्होंने दलितों की इस उपेक्षा के लिए प्रस्थापित समाज को जिम्मेवार माना है। कवि प्रस्थापित समाज के खिलाफ संघर्ष करना चाहते हैं, दलितों को अधिकार दिलाना चाहते हैं। इसीलिए उनके एक एक शब्द में विद्रोह की आग दिखाई देती है।